स्ट्रक्चर सीखने की इस सीरीज़ में आज हम देख रहे हैं हमारा चैप्टर 40, जिसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं sorting एल्गोरिथम्स एंड प्रोग्राम्स, जिसमें आज हम देखेंगे buuble sort. सबसे पहले देखते हैं sorting क्या होती है। sorting वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम डेटा को एक लॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करते हैं। फिर ये ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर भी हो सकता है एंड डिसेंडिंग ऑर्डर भी हो सकता है। असेंडिंग का मतलब होता है बढ़ते क्रम में और डिसेंडिंग का मतलब होता है घटते क्रम में। यदि हम नंबर्स की बात करें, यदि डेटा नंबर है तो नंबर्स को बढ़ते क्रम में अरेंज करना सभी को समझ में आ रहा होगा। इसी तरह से अगर मुझे डेटा के रूप में नाम मिलते हैं लोगों के, तो नाम क्योंकि नंबर नहीं है तो उसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने का मतलब है डिक्शनरी ऑर्डर में अरेंज करना। यानी जो शब्द डिक्शनरी में पहले आएगा उसे पहले आना चाहिए और जो बाद में आता है डिक्शनरी में वो शब्द बाद में आएगा। तो इस तरीके से अगर हमारे पास नंबर्स हैं या नाम है तो हम उसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकते हैं। ये जो sorting होती है ये दो प्रकार की होती है, प्रोग्रामिंग के लिहाज से बात कर रहा हूँ। दो प्रकार की होती है, एक इंटरनल sorting कहलाती है और एक एक्सटर्नल sorting कहलाती है। आइए इसको समझते हैं कि ये इंटरनल sorting और एक्सटर्नल sorting में क्या डिफरेंस है। जब भी हम किसी प्रोग्राम को रन करते हैं तो सबसे पहले वो रैम में आता है। तो मान लीजिए ये रैम है, ठीक है, और नॉर्मली सारे प्रोग्राम्स कहाँ रखे रहते हैं? हार्ड डिस्क में। मतलब जो भी प्रोग्राम की फाइल्स होती हैं वो सेकेंडरी स्टोरेज में रहती है। तो ये हमारे प्रोग्राम की फाइल है। जैसे ही हमने प्रोग्राम को रन किया, सबसे पहले ये कहाँ आ गया? रैम में आ गया, ठीक है, दिस इज रैम. ओके, हमारे प्रोग्राम को रैम में कुछ मेमोरी मिल गई। ये जो मेमोरी मिली इसी में वेरिएबल्स बने। तो जिस डेटा को मुझे अरेंज करना है, सॉर्ट करना है, वो डेटा कहाँ होगा? इन वेरिएबल्स के अंदर। यानी कि अगर आपको 10 नंबर को अरेंज करना है, sorting करनी है, तो वो नंबर्स कहाँ रखे हुए हैं? इन वेरिएबल्स में, ठीक है, ये नंबर्स है। तो अब हमारे प्रोग्राम में हमें कोई भी लॉजिक लगा के इसको अरेंज करना होगा, sorting करनी होगी, ठीक है। This is called internal sorting. पर हम ये जानते हैं कि हमारे प्रोग्राम को जो मेमोरी मिली है ये एक निश्चित अमाउंट की मेमोरी होगी।
अब मान लीजिए डेटा इससे ज़्यादा है, मतलब इतना सारा डेटा है कि वो इस मेमोरी में बन ही नहीं पा रहा, तो डेटा कहाँ रहेगा? सेकेंडरी स्टोरेज में। सेकेंडरी स्टोरेज में मान लीजिए एक फाइल है जिसके अंदर बहुत सारा डेटा रखा हुआ है। सपोज करिए बहुत सारे नंबर्स हैं। अब इस फाइल में इतने सारे नंबर्स हैं कि ये पूरा फाइल का डेटा एक साथ हमारे प्रोग्राम के वेरिएबल्स में नहीं आ सकता। ऐसे में इस डेटा की अगर sorting करनी है तो पूरे डेटा को हमारे रैम में लाए बिना कैसे sorting करेंगे, ये एक बड़ा चैलेंज होगा। तो इस तरह की सिचुएशन में जब हम sorting टेक्निक लगाते हैं सॉर्ट करने के लिए, तो एक साथ पूरा डेटा रैम में नहीं लाते, बल्कि पीसेस में डेटा को रैम में लाया जाता है, क्योंकि प्रोग्राम अगर रन होगा तो वो तो उसी डेटा को एक्सेस करेगा जो उसके वेरिएबल्स में है। तो हार्ड डिस्क में अगर ये इतना सारा डेटा रखा हुआ है तो डेटा जब तक हमारे वेरिएबल्स में नहीं आएगा तब तक हम उस पर ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो इस समय जो sorting टेक्निक्स लगती हैं वो कहलाती हैं एक्सटर्नल sorting. तो ज़्यादा पॉपुलरली जब हम sorting की बात करते हैं तो हम इंटरनल sorting की बात करते हैं। तो आइए हम इंटरनल sorting समझते हैं, बाकी आपको दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं buuble sort की। बहुत सारे लॉजिक्स हैं जिनके द्वारा हम sorting कर सकते हैं। buuble sort उनमें से एक बहुत ही पॉपुलर, इजी और कहना चाहिए प्रोग्रामिंग करने के लिहाज से बहुत ही सिंपल sorting टेक्निक है। जब मैं बोलूं sorting तो बाय डिफॉल्ट हम उसका मीनिंग मानेंगे असेंडिंग ऑर्डर, यानी बढ़ते क्रम में। अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में करना होगा तो मैं उसे एक्सप्लिसिटली बोलूंगा, अलग से बोलूंगा। सबसे पहले हम समझते हैं buuble sort का लॉजिक क्या है। एक छोटे एग्जाम्पल से पहले हम इसको समझें। मान लीजिए कि एक एरे है जिसमें चार वैल्यूज रखी हुई हैं, एग्जाम्पल के लिए 34, 15, 29 एंड 8, और मुझे इसको करना है सॉर्ट यानी अरेंज असेंडिंग ऑर्डर में। तो मैं ये चाहता हूं कि जो 8 है ये सबसे शुरुआत में आ जाए, 15 उसके बाद आ जाए, 29 उसके बाद आ जाए और 34 सबसे आखिरी में चला जाए। तो buuble sort का लॉजिक क्या है, वो शुरुआत की दो वैल्यूज़ का कंपैरिजन करेगा। होना ये चाहिए कि लेफ्ट में छोटी वैल्यू रहे और राइट में बड़ी वैल्यू रहे, तभी वो ऑर्डर सही होगा। तो 34 और 15 का ऑर्डर आपस में गलत है, तो अगर ये प्रॉपर ऑर्डर में नहीं है तो इन दोनों की करा दी जाए स्वैपिंग। स्वैपिंग का मतलब हुआ 15 34 की जगह आ जाएगा और 34 15 की जगह। तो हमने A0 और A1 का कंपैरिजन किया, लेकिन इससे पूरी sorting नहीं हुई है, सिर्फ ये दोनों आपस में अरेंज हुए हैं। तो अब मैं A1 और A2 का कंपैरिजन करूंगा, पर ध्यान रहे कि A1 में अब 34 आ चुका होगा, तो A1 और A2 का कंपैरिजन करूंगा।
फिर देखूंगा कि अगर A1 बड़ा है यानी लेफ्ट वाली वैल्यू बड़ी है तो स्वैपिंग कर दो। फिर मैं A2 और A3 का कंपैरिजन करूंगा, देखेंगे अगर लेफ्ट वाली वैल्यू बड़ी है तो स्वैपिंग कर दो, अगर लेफ्ट वाली वैल्यू बड़ी नहीं है तो कुछ भी नहीं करना है, अगर लेफ्ट वाली वैल्यू बड़ी है तो स्वैपिंग करना है। इस तरीके से हमने एक पूरे राउंड में, राउंड भी बोलते हैं कई जगह पर इसको पास भी बोलते हैं, तो एक पूरे पास में या एक पूरे राउंड में हमने कितने कंपैरिजन्स किए। देखिए टोटल वैल्यूज इस एरे के अंदर फोर है, पर कंपैरिजन्स कितने हुए हैं? Three, zero one, one two, two three. तो एक राउंड में कितने कंपैरिजन होते हैं, जितने एलिमेंट्स हैं उससे एक कम, यानी अगर n एलिमेंट्स हैं तो n माइनस वन। पर इससे होगा क्या? इससे पूरा एरे सॉर्ट नहीं होगा, बल्कि जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो सबसे लास्ट में शिफ्ट हो जाएगी। आप इस एग्जांपल में देख सकते हैं कि 34 शुरुआत में है जो सबसे बड़ी वैल्यू है, पर क्योंकि वो कंपैरिजन होने के कारण लेफ्ट में बड़ी वैल्यू है, स्वैपिंग होके 34 आगे शिफ्ट हो जाएगा और फिर वो 29 से कंपैरिजन होगा तो फिर आगे शिफ्ट हो जाएगा और फिर 8 से कंपैरिजन होगा तो फिर आगे शिफ्ट हो जाएगा। तो सबसे बड़ी वैल्यू अगर सबसे शुरू में भी रखी है तो भी वो शिफ्ट होते होते सबसे लास्ट में पहुंच जाएगी। एक राउंड के खत्म होने पर सबसे बड़ी वैल्यू एरे के लास्ट में पहुंच चुकी होगी। इस तरीके से मुझे n माइनस वन राउंड्स चलाने होंगे। n माइनस वन राउंड क्यों? जैसे मान लीजिए एरे में चार वैल्यूज, तो पहले राउंड से एक वैल्यू अपनी सही पोजीशन पे आ गई। एक और राउंड रिपीट करते हैं सेम प्रक्रिया, तो जो अब बचे हुए एरे में सबसे बड़ी वैल्यू होगी वो सेकंड लास्ट में पहुंच जाएगी। तो हर एक राउंड में अगर एक वैल्यू अपनी सही पोजीशन पे पहुंच रही है तो चार वैल्यूज हैं, तो तीन राउंड अगर प्ले करूं तो तीन वैल्यूज अपनी सही पोजीशन पे आ जाएंगी, तो चौथी तो ऑटोमेटिकली अपनी सही पोजीशन पर आ ही गई। चलिए इस बात को हम ऐसे समझते हैं। हमारे पास एरे था, ये सिचुएशन थी, ठीक है, और अब हम राउंड वन देख रहे हैं। राउंड वन में सबसे पहले ए ज़ीरो ए वन का कंपैरिजन होता है, क्योंकि लेफ्ट की वैल्यू बड़ी है, इनकी स्वैपिंग कर दी जाती है। ये एरो मार्क जो बीच में लगे हुए हैं ये बता रहे हैं कि स्वैपिंग होगी। अब ए वन ए टू का कंपैरिजन करेंगे। अब ए वन में लेकिन 15 नहीं है, 34 आ चुका है, क्योंकि ए वन बड़ा है ए टू से, इसलिए अगेन यहाँ पर भी स्वैपिंग होगी। फिर ए टू ए थ्री के बीच में स्वैपिंग होगी। ध्यान रहे ए टू पे अब 34 आ चुका है, यहाँ स्वैपिंग हुई थी इसलिए, तो ए टू ए थ्री का कंपैरिजन होगा और 34 ए थ्री की पोजीशन पे पहुंच जाएगा और 8 ए टू की पोजीशन पे। तो ये पहले राउंड में तीन कंपैरिजन करने के बाद हुआ ये कि एरे में 34 जो सबसे लास्ट में पहुंच चुका है अपनी सही जगह पर पहुंच गया। अब सेकंड राउंड है, पर सेकंड राउंड में मैं तीन कंपैरिजन नहीं करूंगा, दो कंपैरिजन करूंगा, क्योंकि 34 का अब कंपैरिजन में पार्टिसिपेशन कराना कोई मतलब का नहीं है, वो अपनी सही जगह पर पहुंच चुका है। तो ए ज़ीरो ए वन में कंपैरिजन कराया तो 15 और 29 के बीच में कंपैरिजन हुआ, जो कि ऑलरेडी सॉर्टेड हैं आपस में, इसलिए इनके बीच में स्वैपिंग नहीं होगी, इसलिए मैंने यहाँ एरो मार्क नहीं बनाया हुआ है। फिर ए वन ए टू का कंपैरिजन होता है, यहाँ 29 लेफ्ट में है, बड़ा है तो स्वैपिंग होगी। तो इस सेकेंड राउंड के एंड पर दो वैल्यूज एरे में अपनी सही पोजीशन पर आ चुकी हैं। अब तीसरा राउंड जिसमें एक ही कंपैरिजन होगा, क्योंकि हर बार कंपैरिजन की संख्या एक कम होती जा रही है। यहाँ पे 15 लेफ्ट में था तो स्वैप हो गया क्योंकि 15 8 से बड़ा है। हुआ ये कि 15 जब राइट में पहुंच गया तो A1 पे 15 आ चुका है और आप देख सकते हैं कि तीन वैल्यूज इन तीन राउंड्स पर अपनी सही पोजीशन पर आ चुकी हैं। तो ऑब्वियस ही बात है जो चौथी बची वैल्यू है वो भी अपनी सही पोजीशन पर आ चुकी है। तो ये एरे हो चुका है सॉर्ट। अब ये एरे को हम किसी भी साइज का एरे हो उसके लिए इस एल्गोरिथम को अप्लाई कर सकते हैं। अब इस एल्गोरिथम को अप्लाई करने के लिए पहले हम एल्गोरिथम पे नज़र डालें। तो हमारे पास buuble sort में एक होगा एरे जिसमें n वैल्यूज होंगी। पहली स्टेप में हम रिपीट करेंगे, यानी एक लूप चलाएंगे, इटरेशन करेंगे राउंड के लिए, क्योंकि हमें कितने राउंड प्ले करने हैं, जितने वैल्यूज हैं उससे एक कम, यानी one two three up till n minus one round. और हर राउंड के अंदर फिर लूप लगा है। हर राउंड में क्या कर रहे हैं हम, कंपैरिजन्स। कितने कंपैरिजन्स कर रहे हैं, तो n minus one minus round, मतलब पहली बार में जैसे मान लीजिए टोटल वैल्यू कितनी है 4, तो राउंड कितने होंगे 3। पहले राउंड में कितने कंपैरिजन होंगे 3, तो 0 1 2, मतलब n minus one minus round तक। N minus one कितना है, n minus one हो गया 4 माइनस वन थ्री, थ्री माइनस राउंड किया तो कितना हो गया 3 माइनस, देखिए n minus one तो 3 हो गया, n की वैल्यू अगर अपन 4 लेके चलें तो n minus one तो 3 हो गया। राउंड की वैल्यू बढ़ती जाएगी, राउंड की वैल्यू पहले 1 है तो ये रिजल्ट आ गया 2, राउंड की वैल्यू 2 है तो 3 माइनस टू हो गया 1, राउंड की वैल्यू 3 है तो फिर रिजल्ट आ गया 0। इसका मतलब राउंड बढ़ता जाएगा तो नंबर ऑफ कंपैरिजन भी कम होते जाएंगे। और हर बार हम चेक करेंगे यदि ए आई, आई इंडेक्स का भी काम करेगा, तो ए आई अगर बड़ा है ए आई प्लस वन से, आई और आई प्लस वन यानी कंसेक्यूटिव वैल्यूज हैं, कंसेक्यूटिव इंडेक्स है, ए आई बड़ा है तो स्वैपिंग कर देंगे, और नहीं है तो कुछ भी नहीं करेंगे। और इस तरीके से ये चलता रहेगा। जब ये लूप दोनों ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि नेस्टिंग हो रही है लूप की, तो हम रिटर्न कर देंगे। अब आइए इसका प्रोग्राम हम बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं कोड ब्लॉक्स में ये कोडिंग कर रहा हूँ, कोड ब्लॉक्स आईडी में। तो मैंने लिखा मेन फंक्शन, और मेन फंक्शन के अंदर मैं बनाता हूँ एक एरे, एरे जिसमें मैं अपनी अपनी तरफ से वैल्यू रख देता हूँ, बाकी वैल्यूज़ हम यूज़र से भी इनपुट करा सकते हैं। तो 34, 15, 29, 8 इस तरह से मैं चार वैल्यूज़ रख रहा हूँ। इसके अलावा एक वेरिएबल और बना रहा हूँ आई, जो इंडेक्स के लिए होगा। अब मैं buuble sort को कॉल कर रहा हूँ। buuble sort फंक्शन अभी हमको डिफाइन करना है और buuble sort फंक्शन में हम पास कर रहे हैं एरे और एरे का साइज़। इसके बाद हम एक लूप लगाकर एरे की वैल्यू को प्रिंट करा देंगे। I less than equal to three, i plus plus, then एक सिंपल प्रिंट एफ प्रिंट एफ की मदद से हम वैल्यूज़ को प्रिंट कराएंगे। ए आई, ठीक है, गेट सी एच। अब हम बनाते हैं bubble sort function. Bubble sort function अभी जो हमने एल्गोरिथम समझी है उसी पर बेस्ड होगा। buuble sort में एक एरे और एक एन वेरिएबल है। इसके अंदर मुझे एक वेरिएबल बनाना होगा राउंड नाम का, और एक वेरिएबल बनाना होगा आई नाम का, और एक स्वैपिंग के लिए वेरिएबल बना लेता हूँ टेम्प। अब इसके बाद जैसा कि एल्गोरिथम में था, स्टेप नंबर वन में हम एक लूप लगा रहे थे, राउंड की वैल्यू वन से लेकर round less than equal to n minus one तक। तो एन वैल्यूज़ हैं तो n minus one times round perform होगा, और राउंड को हर बार इंक्रीमेंट कर देंगे। कई जगह पर आप इसे राउंड की जगह नाम देखेंगे कि पास लिखा हुआ है। फिर एक इनर लूप लगेगा जिसमें आई वेरिएबल का इस्तेमाल कर रहे हैं जो इंडेक्स का भी काम करेगा। आई की वैल्यू ज़ीरो से लेकर हम लोग चलाएंगे हर बार, क्योंकि नंबर ऑफ कंपैरिजन कम होते जाना है तो हम लिखेंगे n minus one minus round. तो n minus one कितना हो गया, नंबर ऑफ वैल्यूज़ जितनी हैं उससे एक कम, उसमें राउंड को हम घटाते जाएंगे क्योंकि ज़ीरो से स्टार्ट करना है, और आई प्लस प्लस। आप इसको ड्राई रन करके भी अच्छे से समझ सकते हैं कि n minus one minus round क्यों लिखा है, अभी मैंने थोड़ी देर पहले समझाया भी था। इसके अंदर मुझे कंपैरिजन करना है, मैं लिखूंगा if a i is greater than a i plus one, अगर लेफ्ट वाली वैल्यू बड़ी होगी, ए आई की वैल्यू बड़ी होगी, तो हमें स्वैपिंग करनी है। और स्वैपिंग करने का लॉजिक क्या होगा, सबसे पहले हमने टेम्प वेरिएबल जो बनाया हुआ था इसके अंदर ए आई की वैल्यू असाइन कर देते हैं। फिर ए आई की वैल्यू, ए आई में हम वैल्यू असाइन कर देते हैं ए आई प्लस वन की। सिंपल स्वैपिंग का लॉजिक है ए आई प्लस वन और इसमें असाइन कर देते हैं टेम्प की वैल्यू। तो इस तरीके से हमने स्वैपिंग परफॉर्म कर दी। थोड़ा सा अलाइनमेंट प्रॉपर कर देता हूँ ये, ओके, ये देखिए। और इस तरीके से इस Bubble Sort का काम कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद एरे सॉर्ट हो गया होगा। एक बार इस प्रोग्राम को हम कंपाइल रन करके देखते हैं। यस, आप देख सकते हैं ये प्रॉपरली sorting हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं कोई और वैल्यूज़ भी देता, ये देखिए सॉर्टेड ऑर्डर में है 8, 15, 29, 34, तो ये बिल्कुल सही है। आप यहाँ पर वैल्यूज़ कुछ और भी दे सकते हैं, जैसे मैं कुछ ज़्यादा वैल्यूज़ देना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 11, 4, 56, 78, 9। इस तरह से मैंने कुछ ज़्यादा वैल्यूज़ दे दी। कितनी वैल्यूज़ हो गई, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 वैल्यूज़ मैंने दी हैं। तो यहाँ 4 की जगह 9 पास कर देता हूँ। अभी यहाँ पर मैंने 9, यहाँ पे मैंने जो लूप चलाया है ये 3 टाइम्स तक ही चलाया है। इसको मुझे करना होगा, चेंज करना पड़ेगा। कितना हो गया ये 8 तक है ना, 9 वैल्यूज़ हैं तो 0 से 8 तक चले गई। तो अब मैं इसको रन करता हूँ। ये आप देख सकते हैं सॉर्टेड ऑर्डर में दिखाई दे रहा है। जो वैल्यूज़ हमने लिखी थी ये ऊपर आपको दिखाई दे रही हैं और ये 4 8 9 11 ये सॉर्टेड ऑर्डर में। तो इस तरीके से हमने न केवल प्रोग्राम बनाया, हमने एल्गोरिथम को समझा, लॉजिक को समझा और ये हमारी Bubble Sort कंप्लीट होती है। अब यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे Like करिए और यदि आपको लगता है ये बहुत यूज़फुल है, बहुत आसानी से समझ में आ रहा है, इसमें लैंग्वेज, मेरी कम्युनिकेशन का तरीका आपको समझ में आ रहा है तो बहुत लोगों को समझ में आएगा। तो आप इसको अपने फेसबुक वॉल पे Share ज़रूर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस, इस वीडियो को पहुंचाया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका लाभ मिले। एक तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है वीडियोस, दूसरा ये हिंदी में है, तो बहुत बड़ा तबका ऐसा है जिसको इस तरह की वीडियोस की खासी ज़रूरत है। तो आप अगर Share करेंगे तो आप उन लोगों की भी हेल्प करेंगे जिन लोगों को इस तरह के वीडियोस की ज़रूरत है। इसके अलावा यदि आपको लगता है कि मेरे और दूसरे यूट्यूब चैनल्स में आप इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरी वेबसाइट www.mysirg.
डॉट कॉम को विज़िट करिए। जितने भी चैनल्स मैं चला रहा हूँ जिसमें C, C plus plus, Java, P H P, D B M S, data structure, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो आप इस वेबसाइट पे जाके इन सभी चैनल्स के लिंक प्राप्त कर सकते हैं। हर चैनल पे जो वीडियोस मैंने अपलोड करे हैं उसकी लिस्ट भी आपको इस साइट पे मिलेगी और प्रॉपर शेप में अरेंज्ड वीडियोस हैं। यूट्यूब में हो सकता है आपको सर्च करने में दिक्कत जाए, लेकिन साइट पे आपको वो सारे वीडियोस एक सीक्वेंस में मिल जाएंगे। इसके अलावा प्रोग्रामिंग स्किल डेवलप करने के लिए भी एक्सरसाइज इस साइट पर उपलब्ध है, तो हो सकता है कि ये साइट आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहे। यदि आपको लगता है कि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको मिले, तो आप इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए, ताकि जब भी इस चैनल पर नया वीडियो अपलोड करूं वो जानकारी आप तक मिल जाए। आपको ये वीडियो देखने में कोई दिक्कत जा रही है या आपको इस लेक्चर में कोई डाउट आ रहा है, कुछ कमेंट आप लिखना चाह रहे हैं, तो यही वीडियो के नीचे कमेंट का ऑप्शन होता है यूट्यूब में, आप उसके ज़रिए मेरे तक बात पहुंचा सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी मैं आपको रिप्लाई कर सकूं। Thank you.